नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, ईरान का परमाणु प्रोग्राम अमेरिका और इजराइल के लिए बहुत बड़ा सरदर्द बन चुका है। बहुत सारे विशेषज्ञ तो ये मानते हैं कि अगले साल के अंत तक जो ईरान है वो परमाणु हथियार बनाने में सक्षम हो जाएगा। आप कहेंगे कि फिर अमेरिका और इजराइल हाथ पर हाथ धरे क्यों बैठे हैं, तो मैं आपको बता दूं कि ऐसा नहीं है। दरअसल अमेरिका और इजराइल कार्रवाई तो करना चाहता है, लेकिन अमेरिका डायरेक्टली नहीं घुसना चाहता और इजराइल घुस नहीं सकता, क्योंकि इजरा-, क्योंकि ईरान ने बहुत ही चालाकी से अपने जो बंकर बनाए हैं वो इतनी ज़्यादा गहराई में बना के रखे हुए हैं कि वहाँ पर मिसाइलों का और या फिर जो छोटे-मोटे बॉम्ब्स होते हैं या फिर जो बड़े भी बॉम्ब्स होते हैं उनका कोई असर होता ही नहीं है। ऐसे में इजराइल को ज़रूरत थी एक ऐसे हथियार की जो सिर्फ अमेरिका के पास है, जो चाहे कितनी भी ज़्यादा गहराई में क्यों ना हो ध्वस्त कर सकता है दुश्मन के बंकर को, खास करके ईरान के पूरे के पूरे परमाणु प्रोग्राम को। और अब अमेरिका और इजराइल में उस बहुत बड़े हथियार को लेकर डील लगभग फाइनल हो गई है। अब अमेरिकी सीनेट में है मामला और एक दो दिन के अंदर वहां से भी पास हो जाएगा और फिर अमेरिका का ये सबसे ताकतवर हथियार इजराइल के हाथों में चला जाएगा और इजराइल को ये हथियार मिल तो जाएगा। और ये हथियार दुनिया का सबसे खतरनाक हथियार में से भी एक है और सबसे बड़े हथियारों में से भी एक है, लेकिन जितना ये बड़ा और खतरनाक है उतनी ही बड़ी अब दिक्कत सामने खड़ी हो गई है इजराइल के सामने कि वो इस हथियार को चलाए कैसे। जी हाँ, इस पर भी हम बात करेंगे और इस हथियार की सारी विशेषताएं भी मैं आपको बताने वाला हूं, तो मेरे साथ आप इस वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। चलिए वीडियो को अपने शुरू कर लेते हैं। तो दोस्तों, आपने देखा होगा कि ईरान पिछले 15 से 20 सालों से लगातार बहुत ही डेडिकेशन के साथ में परमाणु हथियार बनाने में लगा हुआ है, लेकिन हर 3 से 4 साल बाद क्या होता है कि इजराइल एक बहुत बड़ी मैसिव एयर स्ट्राइक करता है या फिर साइबर अटैक करता है, और जो ईरान का परमाणु कार्यक्रम है या तो वो कम से कम 5 साल 6 साल पीछे चला जाता है या फिर ख़त्म हो जाता है और ईरान को फिर से शुरू करना पड़ता है। और ये चूहे बिल्ली का खेल पिछले 20 से 25 सालों से चलता आ रहा है इजराइल और ईरान के बीच में, लेकिन अब स्थिति बदल गई है। दरअसल आपको याद होगा कि इस साल की शुरुआत में इजराइल ने एक बहुत बड़ा हमला बोला था ईरान पर। इसमें उसने साइबर अटैक भी किया था और साथ ही साथ अपने एफ थर्टी फाइव से मिसाइलें भी बरसाई थी ईरान के परमाणु प्रोग्राम के जहां पर साइट थी वहां पर। लेकिन उसके बाद ईरान ने बहुत ज़्यादा सीख ले ली है और अपने जो प्रोग्राम है उन्हें बहुत ही गहराई में, ज़मीन के अंदर बहुत ही ज़्यादा गहराई में ले जा चुका है, और इसलिए अब वहाँ पर मिसाइलों से और बमों से हमला करना अब बेकार की ही बातें हैं, क्योंकि वहाँ पर कुछ असर ही नहीं होने वाला। ऐसे में आप कहेंगे कि साइबर अटैक, तो देखिए साइबर सिक्योरिटी अब इतना बड़ा इशू नहीं रहा है, क्योंकि पहली बात तो ईरान ने अपने ज़्यादातर सिस्टम को ऑफलाइन रखा है। दूसरी बात, सबसे बड़ा इशू ये है कि जो साइबर अटैक है वो अब उतने कारगर नहीं रहे हैं ईरान के प्रोग्राम पर, और रही सही कसर पूरी कर दी ईरान के साइबर सिक्योरिटी प्रोग्राम ने। ईरान ने अपने साइबर सिक्योरिटी को और ज़्यादा लीथल बना लिया है। साथ ही एक काम और किया है, वो है साइबर अटैकिंग का, यानी कि पिछले साल, इस साल की शुरुआत में जब साइबर अटैक किया था इसराइल ने ईरान पर, तो फिर ईरान ने भी रिटेलिएट किया था इसराइल के खिलाफ और उसकी जो एक तरीके से वाटर सप्लाई थी उस पर एक बहुत बड़ा हमला बोला था। यानी कि ये भी इंश्योर करता है अब ईरान की अगर उसके ऊपर साइबर अटैक होगा तो वो जवाबी कार्रवाई करेगा। ऐसे में इसराइल और अमेरिका क्या करें कि वो ईरान के परमाणु प्रोग्राम को पूर्ण रूप से ख़त्म कर दे। तो देखिए, इस काम को सिर्फ दो ही हथियार अंजाम दे सकते थे। सबसे पहला हथियार था परमाणु हथियार। जो इसराइल है या अमेरिका परमाणु हथियार दागते और ईरान की जो मिसाइल साइट है वो हमेशा हमेशा के लिए तबाह हो जाती। लेकिन इसके बहुत सारे कॉन्सिक्वेंसेस थे, जैसे कि दुनिया को किस तरीके से जस्टिफाई किया जाता कि आपने परमाणु हथियार को ख़त्म करने के लिए परमाणु हथियार दागे हैं, तो यानी कि ये असंभव सी चीज़ थी। दूसरा इसका जवाब था G B U fifty seven mother of all bomb. ये हथियार दुनिया में सबसे बड़ा नॉन न्यूक्लियर बॉम्ब है और ये इसकी वो ताकत है कि अगर गहराई में, चाहे कितनी भी गहराई में दुश्मन ने अपने हथियार छुपा कर रखे हों, कितनी गहराई में बंकर बना के रखे हों, सुरंगें बना कर रखी हों, ये तबाह कर सकता है। और इसकी, इसे इसलिए मदर ऑफ ऑल बम कहा जाता है क्योंकि इसे दागने के लिए भी ये लड़ाकू विमान से दागा नहीं जा सकता, ये सिर्फ दागा जा सकता है एक बॉम्बर से। और अमेरिका ने इसे और ज़्यादा लीथल बना के रखा हुआ है क्योंकि इसे अमेरिका दागता है बी टू बॉम्बर से। बी टू बॉम्बर क्या है? एक स्टेल्थ बॉम्बर है जो रडार की पकड़ में नहीं आता, यानी कि एक तो G B U fifty seven खुद में इतना ताकतवर, इतना खतरनाक, दूसरा जिस चीज़ से इसे दागा जाता है वो रडार की पकड़ में आता ही नहीं है, इसलिए इसे और भी ज़्यादा कॉम्बिनेशन बेहतर माना जाता है। और अब इसराइल को मिलने वाला है जी बी यू फिफ्टी सेवन। ये बहुत ही अच्छा हथियार है और वाकई में ईरान के परमाणु प्रोग्राम को, उनकी जो साइट है उन्हें पूर्ण रूप से ध्वस्त कर सकता है ये। लेकिन यहीं से सबसे बड़ी प्रॉब्लम भी शुरू होती है इसराइल के लिए। देखिए, हथियार तो ये मिल जाएगा उन्हें, लेकिन अब इसराइल के सामने चिंता की बात यह है कि वो इसे किस चीज़ से दागे। उनके पास बी टू बम्बर तो है नहीं, या फिर कोई ऐसा स्टेल्थ बम्बर तो है नहीं कि जो इसे दाग दें। दूसरी बड़ी बात, इसे दागा जा सकता है ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट से, जो इसराइल के पास है। लेकिन ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट की दिक्कत यह है कि उसे डिटेक्ट कर सकता है एक तरीके से ईरान और आसानी से मार के गिरा सकता है, क्योंकि उसका जो रडार क्रॉस सेक्शन है वो काफ़ी बड़ा होता है, बहुत से ज़्यादा 90 डिग्री के उस पर कोण भी होते हैं, जिसकी वजह से उसे रडार आसानी से कोई घटिया सा चाइनीज़ रडार भी पकड़ सकता है। तो अब इसका क्या सोल्यूशन है? सोल्यूशन भी एक तरीके से इसराइल के पास है, लेकिन उसके लिए इसराइल को कड़ी मेहनत करनी होगी। इसका सोल्यूशन है एफ थर्टी फाइव लड़ाकू विमान। इसराइल के पास एफ थर्टी फाइव लड़ाकू विमान है। अगर इसराइल अपने एफ थर्टी फाइव को मॉडिफाई कर लेता है G B U fifty seven दागने के लिए, जो बहुत ही मुश्किल काम होगा, तो फिर इसराइल के पास भी एक डेडली कॉम्बिनेशन होगा जिसकी मदद से वो ईरान के परमाणु प्रोग्राम को ध्वस्त कर सके। हालांकि ये एक बहुत ही बड़ा चैलेंजिंग टास्क है क्योंकि इस बॉम्ब की लंबाई करीबन छः से सात मीटर है, यानी कि अपने साथ ही बहुत और वजन में भी बहुत भारी है। तो क्या एफ थर्टी फाइव इसे लेकर उड़ सकेगा? ये भी अपने आप में चैलेंज है, लेकिन देखते हैं कि इससे कैसे निपटता है इसराइल, या फिर वो अमेरिका से बी टू बॉम्बर भी उधार ले सकता है, क्योंकि बी टू बॉम्बर पहली बात तो अमेरिका किसी देश को देखने भी नहीं देता, ये तो बड़ी बात है कि वो इसराइल को दे दे। हालांकि मैं इस पर पूरी तरह से नज़र बनाए रखूंगा, जैसे इस मामले से कुछ और अपडेट में निकल कर आता है मैं आपको सूचित कर दूंगा। तो आप ध्यान से चैनल सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को शेयर करना ऐसी बहुत सारी defence, foreign policy, finance related video के लिए। Thank you for watching video.